Welcome to online JK classes, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में। आज मैं एक ऐसा टॉपिक लेकर के आया हूं जो आप डेली यूज़ करते हैं, उनके आविष्कार और आविष्कारक के नाम आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, ताकि ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको मेरे चैनल के द्वारा मिलता रहे, और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो पहला है व्हाट्सएप, जो हम डेली यूज़ करते हैं, तो हमें पता होना चाहिए व्हाट्सएप का आविष्कारक कौन है। तो व्हाट्सएप का आविष्कारक जो है जेम कुक हैं। कौन है? जेम कुक। जेम कुक ने ही व्हाट्सएप जैसी social media का आविष्कार किया, जो आज के डेट में पूरी दुनिया में एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन चुका है जिसके माध्यम से हम एक जगह से दूसरे जगह कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं, वीडियो, फोटोज़ और अपना पर्सनल इंफॉर्मेशन भी शेयर कर रहे हैं। यहाँ तक कि एक देश से दूसरे देश में हम वीडियो कॉलिंग से भी बात कर सकते हैं और internet की सुविधा के उपलब्ध से आप इसे कॉल से भी जोड़ सकते हैं, कॉल से बात भी कर रहे हैं। तो इनका आविष्कारक है व्हाट्सएप, जेम कुक ने आविष्कार किया है व्हाट्सएप का, इन्हीं का then है आज हम व्हाट्सएप यूज़ कर रहे हैं। दूसरा है Facebook. Facebook मार्क जुकरबर्ग, कौन है? मार्क जुकरबर्ग। मार्क जुकरबर्ग ने Facebook का आविष्कार किया, जो आज के दुनिया में बहुत ही फेमस ऐसी ऐप बन चुकी है जिसके ज़रिए हम एक दूसरे को नहीं जानते हैं फिर भी दोस्त बनाए बने हुए हैं, या फिर अपने घरों में Facebook से जुड़े हुए हैं। आपस में बात हो या ना हो, Facebook पे बात होती है। जो फ्रेंड पाँच साल पहले मिला था आज भी वो Facebook पे है। तो जुड़ने का एक तरीका है, एक सोशल एक्टिविटी परफॉर्म करके उस पर अपलोड करना और एक दूसरे को जोड़ना, एक दूसरे को दिखाना, इन्हीं का then है मार्क जुकरबर्ग का। Facebook का लॉन्च किया है इन्होंने, मार्क जुकरबर्ग ने। अगला है Google, जो कोई भी इंफॉर्मेशन हम से, अगर आप कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो Google पे जाते हैं। किसी भी प्रकार की जानकारी लेने के लिए हम Google का इस्तेमाल करते हैं। ये एक सर्च इंजन है जो कि इनका जो आविष्कारक हैं M Brin and Larry Page, दो लोगों ने मिलकर इसका आविष्कार किया है Google का। M Brin and Larry Page Google का। ये बड़ी कंपनी है, पूरी दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी बन चुकी है, जिसमें पूरी दुनिया वर्क कर रही है, अपना टैलेंट दिखा रही है, अपना वर्क उस पर लगा रही है, और Google जो है अपना आउटपुट देते जा रहा है और बेहतर क्वालिटी प्रोवाइड कर रहा है। पूरी दुनिया की इंफॉर्मेशन अब अगर कहें तो स्टोर्ड है तो कहाँ पे है? Google में। हमारी पूरी दुनिया का जितना भी इंफॉर्मेशन है, जितनी सूचनाएं हैं, वो सारा चीज़ इसमें समाहित है Google में। इसके आविष्कारक हैं एम ब्रिन लेरी पेज। अगला है याहू। याहू जैसे Google एक सर्च इंजन है, वैसे ही एक याहू भी सर्च इंजन है। इसके आविष्कारक हैं जेरी यंग एवं डेविड फिलो। जेरी यंग एवं डेविड फिलो। अगला है, अगला है Microsoft. Microsoft जो हम लोग मोबाइल भी यूज़ करते हैं, या फिर Microsoft का लैपटॉप, पीसी, जो भी कंप्यूटर हम लोग यूज़ करते हैं Microsoft का ही then है। तो ये Microsoft लॉन्च करने वाले आविष्कारक जो हैं Bill Gates, Paul Allen, Bill Gates और पॉल एलेन है, ठीक है। अगला है विकिपीडिया। जो भी हम सर्च करते हैं Google में तो कोई भी इंफॉर्मेशन पहले आप देखे होंगे सबसे ऊपर में दिखाता है विकिपीडिया। मान लीजिए आप बायोग्राफी देखना चाहते हैं शाहरुख खान का, सलमान खान का, कैटरीना कैफ का, प्रियंका चोपड़ा का, जिस भी इंसान का बायोग्राफी डालते हैं, biography of this name, this that name Google में, तो उनका यहाँ पे क्या देता है, पहले विकीपीडिया पे बताता है कि ये कौन है, इनके बारे में पूरी डिटेल देता है, विकीपीडिया के अनुसार मिलती है। तो विकीपीडिया का जो आविष्कारक हैं जिमी वेल्स। कौन है? Jimmy Wales. अगला है विक विकलिक्स, विकलिक्स है, इनके आविष्कारक हैं जूलियन एसांजे। कौन है? जूलियन एसांजे, विक विकिलीक्स। अगला है YouTube, जो आज के डेट में बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म बन चुका है। ये भी एक सर्च इंजन है जिस पे पूरी दुनिया के लोग अपना टैलेंट बिखेर रहे हैं, अपनी नॉलेज को वहाँ पे दिखा रहे हैं और YouTube का ही then है। आज घर बैठे आप किसी के भी वीडियो देख सकते हैं, किसी भी प्रकार की नॉलेज ले सकते हैं और आप अपने पसंद के अनुसार मूवीज़ देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, कॉमेडी देख सकते हैं, आप अपने टैलेंट को उस पर बिखेर सकते हैं। ये YouTube का ही then है। तो YouTube के आविष्कारक जो हैं जावेद करीम, चाड हुरले और स्टीव चेन, तीन लोगों ने मिलके YouTube का आविष्कार किया है। वो है जावेद करीम, चाड हुरले, स्टीव चेन। अगला है internet. इन सभी सोशल प्लेटफॉर्म की बात करें तो जो सोशल प्लेटफॉर्म है उनको ऑपरेट करने का जो काम करता है वो है internet. तो internet का आविष्कारक जो है विंट सर्फ। कौन है? विंट सर्फ। internet जो पूरी दुनिया को एक मॉडर्न सिविलाइजेशंस की बात करें, मॉडर्न यानी आधुनिक सभ्यता की बात करें तो ये लॉन्च किया है, internet का ही then है। तो internet का जो आविष्कारक है विंट सर्फ है। अगला है ब्लूटूथ। ब्लूटूथ होता है जो शेयरिंग की काम करती है, जो आइकन्स बने होते हैं हमारे मोबाइल में कोई भी डेटा शेयर करने के लिए, जैसे फ़ोटो, फोटोग्राफ्स, वीडियोस, डॉक्यूमेंट, कोई भी फाइल शेयर करने के लिए जो पहले सबसे पहले जो लॉन्च किया गया था शेयरिंग के लिए प्लेटफॉर्म, वो है ब्लूटूथ। और ब्लूटूथ के आविष्कारक जो हैं एरिक्सन है। कौन है? एरिक्सन। अगला है wifi, जो एक मोबाइल को दूसरे मोबाइल से कनेक्ट करने का काम करता है, internet शेयरिंग का जो काम करता है, एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में या एक लैपटॉप से दूसरे लैपटॉप में या फिर एक जगह से दूसरे जगह अगर हम डेटा शेयर करना चाहते हैं तो वो वो है वो डिवाइस जो है wifi होती है। और wifi के ज़रिए हम डेटा को शेयर करते हैं और कोई भी internet चलाना चाहता है एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में तो wifi का इस्तेमाल और हॉटस्पॉट का इस्तेमाल किया जाता है। वो है इसके, इनके जो आविष्कारक हैं जॉन ओ सुलिवान। कौन है? जॉन ओ सुलिवान आविष्कारक हैं wifi के। अगला है वायरलेस। जो वायरलेस जितने भी आपके राउटर्स काम करते हैं, जो हम लोग बोलते हैं एयरटेल का wifi है, जियो का wifi है, तो वायरलेस जहाँ पे बिना वायर का कोई भी कनेक्शन काम करता है उसे हम बोलते हैं वायरलेस। जैसे अपने मोबाइल से आप ब्लूटूथ से भेजते हैं किसी के मोबाइल में कोई फोटोग्राफ्स, वीडियोज़, कोई डॉक्यूमेंट, या फिर आप internet चलाते हैं अपने लैपटॉप में मोबाइल से कनेक्ट करके, ये सब जितनी भी सुविधाएं हैं इसे बोला जाता है वायरलेस। इसमें कोई वायर नहीं है, कोई तार की ज़रूरत नहीं है, ये एक माध्यम से गमन करके और अपना वर्क देते हैं। तो इनके जो आविष्कारक हैं ये है मार्कोनी। वायरलेस के आविष्कारक कौन है? मार्कोनी। अगला है माइक्रोफोन। जो हम लोग माइक्रोफोन यूज़ करते हैं उसके आविष्कारक जो हैं चार्ल्स व्हीटस्टोन। कौन है? चार्ल्स व्हीटस्टोन। तो ये पूरे जितने भी फेमस प्लेटफॉर्म हैं और social media है, इसके आविष्कारक और हम नाम जान चुके हैं। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आया होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी को जानने के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद।